हेलो दोस्तों बीएससी पावर कंपनी का 18 इंची इलेक्ट्रिक चेनसो मशीन मेरे पास रिपेयर करने लेके आया है। तो इसमें जिस आदमी ने मशीन लेके आया था वो खुद बोल रहा था, मशीन जब भी चला रहे बहुत ही ज़्यादा फ्लाश दे रहा है। तो हम मशीन को खोल के चेकिंग करेंगे इसमें क्या हुआ है। थोड़ा फास्ट में मशीन को हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद मैंने देखा इसमें जो कार्बन होल्डर है ना, दोनों साइड से टूट गया है। तो देखिए इसमें जो कार्बन होल्डर है ना, दोनों साइड से टूट गया है। शायद इसमें आर्मेचर ख़राब है। तो ऐसे हाथों से हम इसको घुमा नहीं पा रहे हैं। तो खोल के चेक करना इसमें क्या हुआ है। शायद इसमें कार्बन टूटा वाला हिस्सा अंदर चला गया, लॉक हो गया है। तो खोल के हमें चेक करना है। तो इसमें हम थोड़ा स्क्रू ड्राइवर डाल के धीरे से पेस्ट करके बाहर करने की कोशिश करें, बड़े से बाहर हो गया है। मैंने देखा इसमें जो आर्मेचर है ना, आर्मेचर का एक टी बाहर हो गया है, इसी वजह से कार्बन बार बार टूट रहा था। तो ये होने का जो कारण होता है, कभी कभार बहुत ज़्यादा लोड पड़ने से ऐसे प्रॉब्लम होता है, नहीं तो कार्बन गलत फिटिंग हो जाने से ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। देखिए इसमें जो आर्मेचर है ना, आर्मेचर का जो टिप बाहर हो गया है।
मशीन में जो फील्ड कॉइल है बिल्कुल ठीक है, इसमें कुछ नहीं हुआ है। तो हमें आर्मेचर ऑर्डर करना है, तो मिल जाएगा तो आपके साथ हम शेयर करेंगे। तो मशीन को हम खोल के चेक करते हैं और भी कुछ पेयर पास ख़राब रहेगा तो हमें ऑर्डर देना है। तो मशीन को हम बड़े से खोलते हैं और एक कास्टिंग है, बहुत ही लाइट कास्टिंग होता है। हम जब भी इसको खोलते हैं ना तो टूट जाने का डर लगा रहता है, तो बहुत ही सावधानी से इसको खोलना है। कैसे मैंने खोले आपके साथ हम शेयर करते हैं, आप पूरा वीडियो को देखिए। कि हमें बहुत ही सावधानी से इसको खोलना है। तो लकड़ी से हम धीरे से ठोक के कोशिश कर रहे हैं बड़े से बाहर हो जाए, तो धीरे धीरे करके हम टक्कर मार रहे हैं, तो हमें ज़बरदस्ती नहीं करना है, टूट जाएगा। तो बहुत ही सेफ्टी से काम को हमें करना है। तो मैंने देखा इसमें फाइबर में टक्कर मारने से फाइबर टूट सकता है, तो फाइबर को हमें खोल लेना है। तो इसमें रेंच की मदद से हम इसको ओपन कर लेते हैं। देखिए बड़े से मैंने ओपन कर लिया, तो इसको साइड में रख लेते हैं।
हमें इसको बाहर करना है तो आपको और एक चीज़ बता देते हैं, बहुत बार क्या होता है, हम तो इसको ड्राइवर डाल के इसको खोलने की कोशिश करते हैं, ऐसे खोलने से जो बॉडी है ना ख़राब हो जाएगा, बहुत ही लाइट होता है। तो आपको अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी काम नहीं करना है। मैं कैसे खोले है आपके साथ शेयर करते हैं, पूरा वीडियो आप देखिए। तो हम आर्मेचर को पकड़ के हैमर से नहीं ठोकेंगे, लकड़ी से ठोक के धीरे धीरे करके बाहर करेंगे। और आपको हैमर से ठोकना नहीं है, हैमर से ठोकने से टूट जाएगा। आपको हर काम बहुत ही सेफ्टी से करना है। तो मैं जैसे काम करता हूँ आपके साथ हम शेयर करते हैं, आप मेरे काम को देखिए, तो आप भी ऐसे काम करना तो किसी का नुकसान नहीं होगा, बढ़िया से काम कर पाओगे। तो हम धीरे धीरे करके थोड़ा सा हम टक्कर मारते हैं, उसमें गैप बांधते हैं तो ठीक है, नहीं तो हम गैप नहीं बनाएंगे तो हम दूसरे कुछ अपनाएंगे। तो क्या अपनाते हैं आपके साथ हम शेयर करते हैं, पूरा वीडियो को देखिए। हम लकड़ी से ठोक के धीरे धीरे करके आर्मेचर को बाहर करते हैं, धीरे धीरे टक्कर मारना है। देखिए बड़े से बाहर हो गया है। तो आर्मेचर आप देखिए, आर्मेचर थोड़ा छोटा है, आर्मेचर मिल जाएंगे तो आपके साथ हम शेयर करेंगे। तो हमें अभी क्या करना है, इसको बाहर करना है। थोड़ा सा गैप बने हैं तो हम कुछ ढूंढ रहे हैं, इसमें अंदर दोनों स्क्रू ड्राइवर लेके हम धीरे धीरे करके पेश करके बाहर करने की कोशिश करते हैं। बड़े से बाहर हो जाता है तो ठीक है। तो ऐसे हम देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा सख्त है, हम इसको खोल नहीं पाएंगे। तो धीरे धीरे करके डर भी लगा रहता है, कभी कभार क्या है दोनों स्क्रू ड्राइवर डालने के बाद थोड़ा सा प्रेशर देने से टूट जाता है। तो हमें जानकारी ज़्यादा नहीं है, खोलने के बाद पता चलेगा एक कितना एल्यूमिनियम का कवर है। तो खोलने के बाद पता चलेगा, पहले नहीं। तो हमें बहुत ही सावधानी से इसको खोलना है। मैं कुछ सामान ढूंढ रहा हूँ जो बहुत ही पतले हो, इसमें अंदर चला जाए, उसके बाद हम धीरे धीरे करके इसको खोलेंगे। तो मैंने कुछ सोचा है, जो C M four marble cutting machine में जो रेंज होता है वो रेंज को हम अंदर डालेंगे, डाल के हम धीरे धीरे करके पेस्ट करने की कोशिश करते हैं। ये बड़े से बाहर क्यों नहीं हो पता है, जो गियर होता है ना, गियर दोनों साइड से बैरिंग से पूछ रहता है, तो उसमें टाइट होता है, इसी वजह से खोल नहीं रहा। तो हम ऐसे करके थोड़ा सा प्रेस करने की कोशिश किया, उसके बाद ऐसे नहीं होता है तो हम दूसरे कुछ टेक्निक अपनाएंगे, जैसे हम इसको खोले आपके साथ शेयर करते हैं।
थोड़ा टाइम लगा, उसके बाद मैंने इसको ओपन किए हैं। तो आपको थोड़ा टाइम लगता है, तो धीरे धीरे करके बाहर करना है। देखिए ये जो एल्यूमिनियम का कवर है ना, बहुत ही लाइट है, थोड़ा सा टक्कर मारने से टूट जाएगा। आपको थोड़ी सी चूक होने से टूट जाएगा। इसमें वेल्डिंग करके आप इसको रिपेयर कर पाओगे। तो मैंने कभी कभार करता हूँ। तो इसमें जो गियर है ना, ख़राब नहीं हुआ है, बैरिंग भी नहीं ख़राब है। तो हमें खोल के चेक कर लेना है, नहीं तो ग्रीस कम रहे तो, तो हम ग्रीसिंग कर सकते हैं। तो हमें खोल के चेक करना है। तो जो भी आप काम करते हो आपको थोड़ा टाइम देके काम को करना है, बड़े से काम कर पाओगे। और धीरे धीरे करके आपको ये काम को कर लेना है। इसमें ग्रीस ठीक ठाक है, फिर भी हम थोड़ा साफ़ सफाई करके नया ग्रीस भर लेंगे। तो हम जहाँ पे टक्कर मार के इसको बाहर कर रहे हैं, ये फाइबर का केस है। तो हम जब भी टक्कर मारते हैं ना, कुछ रॉड डाल के धीरे धीरे करके हमें टक्कर मारना है, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। तो हमें ए आर्मेचर को ऑर्डर देना है। और इसमें और एक चीज़, इसमें जो कार्बन होल्डर टूट गया है ना, हमें उसको बाहर कर लेते हैं, वो भी आपको दिखाएंगे, वो भी ऑर्डर करना है।
देखिए जो कार्बन होल्डर है ना, ये भी टूट गया है तो मिल जाएगा तो सही रहेगा, नहीं तो हम इसको रिपेयर करेंगे, वेल्डिंग करके इसको रिपेयर करेंगे, तो हम आपके साथ शेयर भी करेंगे।